हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं VTube Facts channel. दोस्तों, saudi arab के रियाद शहर में एक रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट चल रहा है। इस प्रोजेक्ट के तहत मुरब्बा नाम के एक नए शहर को बनाने की तैयारी चल रही है। यह रियाद शहर के बीच में एक विशालकाय क्यूब के आकार की बिल्डिंग होगी जो पूरे शहर के केंद्र के तौर पर देखी जाएगी। लेकिन इस बिल्डिंग के निर्माण से पहले ही इसका विरोध शुरू हो गया है। दरअसल इस बिल्डिंग के डिजाइन के कारण मुस्लिम समुदाय बेहद नाराज है। ISLAM को मानने वाले लोग सऊदी सरकार के इस फैसले पर जमकर अपना गुस्सा जाहिर कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर समुदाय के लोग लिख रहे हैं, यह नया काबा बनाने की कोशिश है जिसे हरगिज मंजूर नहीं किया जाएगा। मुस्लिम समुदाय के लोगों को पवित्र काबा से मिलती जुलती डिजाइन पर कड़ा ऐतराज है। इसी कारण saudi arab के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान इस्लामिक संगठन के निशाने पर आ गए हैं। लोग सोशल मीडिया पर प्रिंस सलमान के इस फैसले पर नाराजगी जाहिर कर रहे हैं। लोगों के बढ़ते विरोध के कारण अब शायद यह महत्वाकांक्षी योजना खतरे में आ सकती है। दोस्तों, आपको बता दें कि saudi arab दुनिया भर का ध्यान खींचने के लिए इस शहर को पर्यटन का केंद्र बनाना चाहता है और इसलिए इस प्रोजेक्ट को सामने लाया गया है, जिसकी एक तस्वीर पर बवाल मचा हुआ है। दोस्तों, Saudi Prince के इस फैसले पर इस्लामिक संगठन बेहद नाराज नजर आ रहा है। मुकाब या क्यूब जैसी संरचना पर जमकर विवाद हो रहा है, क्योंकि मक्का शहर को ISLAM की सबसे पवित्र जगह माना जाता है। यहाँ काबा है और इस नए डिजाइन का आकार भी काबा की तरह ही है, इसलिए इसका विरोध किया जा रहा है। क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने गुरुवार को न्यू मुरब्बा डेवलपमेंट कंपनी की लॉन्चिंग का ऐलान किया। इस प्रोजेक्ट का मकसद रियाद में दुनिया का सबसे बड़ा आधुनिक शहर बनाना है। इस प्रोजेक्ट के तहत रियाद के ऐतिहासिक अल मुरब्बा the square को बनाया जाएगा। अरब न्यूज़ की एक रिपोर्ट के मुताबिक न्यू मुरब्बा में एक संग्रहालय, टेक्निकल और डिजाइन यूनिवर्सिटी, यहाँ मल्टीपर्पज थिएटर और दूसरे एंटरटेनमेंट प्रोजेक्ट्स होंगे। यहाँ कई सांस्कृतिक स्थल बनाए जाएंगे और इसकी ग्रीनरी पर भी ध्यान दिया जाएगा। दोस्तों, न्यू मुरब्बा की विवादित बिल्डिंग बेहद खास होगी। यह चार सौ मीटर ऊंची, चार सौ मीटर चौड़ी और चार सौ मीटर लंबी होगी। यह इमारत बेहद खास होगी जिसकी संरचना क्यूब के आकार की होगी। क्यूब के आकार की इमारत अल अवधी राजवंश की नजदी स्थापत्य शैली से प्रभावित होगी। मुकाब न्यूयॉर्क की एम्पायर स्टेट बिल्डिंग के आकार की बीस इमारतों जितना विशाल होगा। इसके सेंटर में एक विशाल टावर होगा। दूर से देखने पर यह बिल्कुल काबा जैसा ही दिखाई देगा। अब दोस्तों, आपको ये खबर कैसी लगी, ये आप हमें कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके बताइए। साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए और शेयर ज़रूर करिए। इसके साथ ऐसी और जानकारियों के लिए हमारे चैनल VTube Facts को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।